नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में जो प्रश्न समझ में ना आए उसका उत्तर बना बना कर कैसे लिखें। दोस्तों एग्जाम के अंदर बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आते हैं जो हमें समझ में नहीं आते हैं, तो उस कंडीशन में हम उस प्रश्न का उत्तर कैसे लिखेंगे, उसका हेडिंग कैसे बनाएंगे, आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं। दोस्तों मान लीजिए आप एग्जाम के अंदर बैठे हुए हैं और आपको क्वेश्चन पेपर मिल गया है और आपके क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आ गया कि विश्व भारती के शिक्षा स्वरूप की व्याख्या कीजिए, ये क्वेश्चन आ गया। अब दोस्तों आप इस क्वेश्चन का हेडिंग कैसे लिखेंगे, इसका उत्तर कैसे लिखेंगे, ध्यान समझिए। आपको क्या करना है, दो काम करना है। सबसे पहले दोस्तों आपको इस प्रश्न को पढ़ना है और इस प्रश्न का खंडन करना है। उसके बाद दूसरा काम क्या करना है, आपको दोस्तों जिस शब्द के बारे में जानकारी है उसको विस्तारित करना है, उसी का हेडिंग बनाना है। तो सबसे पहले हम लोग इस प्रश्न को पढ़ेंगे और इस प्रश्न का खंडन करेंगे। तो प्रश्न कह रहा है कि विश्व भारती के शिक्षा स्वरूप की व्याख्या कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम लोग प्रश्न का खंडन कर लेते हैं। तो पहला शब्द है दोस्तों विश्व भारती, यानी कि विश्व भारती के बारे में अगर आपको जानकारी है तो लिखिए, नहीं जानकारी है तो आगे बढ़िए। यहाँ पे दोस्तों आपका दूसरा शब्द है शिक्षा। अगर आप शिक्षा के बारे में जानते हैं तो अच्छी बात है, नहीं जानते हैं तो आगे बढ़िए। तीसरा शब्द है दोस्तों स्वरूप, यानी कि शिक्षा स्वरूप के बारे में क्या जानते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे व्याख्या है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको क्या करना है कि जिस भी प्रश्न का आपको उत्तर याद ना हो उसका इस तरीके से खंडन कर लेना है और एक एक शब्द को लेकर के उस शब्द के बारे में जानकारी है तो लिखना है, नहीं है तो आगे बढ़ जाना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको किस शब्द के बारे में जानकारी है, जैसे विश्व भारती है, शिक्षा स्वरूप है, तो अगर आपको विश्व भारती के बारे में जानकारी है तो लिखेंगे, अगर आपको शिक्षा के बारे में जानकारी है तो शिक्षा के बारे में लिखिए। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपको शिक्षा के बारे में जानकारी है, मान लीजिए आपको शिक्षा के बारे में जानकारी है, तो आपको क्या करना है, शिक्षा शब्द के ऊपर फोकस करना है और इसी को विस्तारित कर देना है। विस्तारित करने का मतलब क्या है कि आपको जो है शिक्षा का ही हेडिंग लिखना है, यानी कि शिक्षा का ही परिभाषा लिखना है, शिक्षा के क्या उपयोगिता है, शिक्षा की क्या विशेषता है, शिक्षा के ऊपर ही पूरा हेडिंग आपका रहेगा। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा पहला हेडिंग क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे दोस्तों हम पहला हेडिंग क्या लिखेंगे। अब दोस्तों एक बात समझ लीजिए, जब आपको पता चल गया कि आपको जिस शब्द के बारे में जानकारी है आप उसी पे फोकस करिए, बाकी और जितने शब्द है आपके क्वेश्चन के अंदर उन सबको भूल जाइए। तो यहाँ पे दोस्तों हमको केवल शिक्षा के बारे में पता है कि शिक्षा क्या होता है, तो हम क्या करेंगे, इस प्रश्न के उत्तर में शिक्षा के बारे में लिखेंगे। अगर मान लीजिए 10 नंबर का क्वेश्चन है और अगर आप शिक्षा के बारे में लिख रहे हैं तो मैं गारंटी देता हूँ कि 6 या 7 नंबर आपको मिल जाएगा अगर आप अच्छे से एक्सप्लेन करते हुए लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग शिक्षा के बारे में लिखेंगे। तो यहाँ पे पहला हेडिंग हमारा क्या होगा, तो पहला हेडिंग या तो आप परिभाषा लिखेंगे, या तो परिचय लिखेंगे, या तो प्रस्तावना लिखेंगे, या तो भूमिका लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे शिक्षा की परिभाषा। तो पहला हेडिंग दोस्तों हमारा हो जाएगा परिभाषा। अब दोस्तों परिभाषा के अंदर क्या लिखेंगे, तो परिभाषा के अंदर उत्तर में हम शिक्षा की परिभाषा लिखेंगे कि शिक्षा क्या होता है, शिक्षा का मतलब क्या होता है।
अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग दूसरा हेडिंग देंगे और दूसरे हेडिंग के अंदर क्या लिखेंगे, तो दूसरा हेडिंग दोस्तों हमारा हो जाएगा शिक्षा का महत्व, क्योंकि हम लोग शिक्षा के बारे में लिख रहे हैं तो सबसे पहले शिक्षा की परिभाषा लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे शिक्षा का महत्व, यानी कि शिक्षा का क्या महत्व है उसके बारे में हम लोग दूसरे हेडिंग के अंदर उत्तर में लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा दूसरा जो हेडिंग हो जाएगा शिक्षा का महत्व हो जाएगा। उसके बाद से तो हम लोग तीसरा पॉइंट देंगे और तीसरे पॉइंट के अंदर तीसरा हेडिंग लिखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए शिक्षा का महत्व लिख लिए। अगर आपको पता है कि शिक्षा का क्या क्या महत्व है तो यहाँ पे दोस्तों आप चाहें तो पॉइंट नंबर एक, पॉइंट नंबर दो इस तरीके से देखिए लिख सकते हैं। जैसे अगर आप चाहें तो शिक्षा के महत्व में लिख सकते हैं कि शिक्षा का हमारे दैनिक जीवन में क्या महत्व है, शिक्षा का हमारे सामाजिक जीवन में क्या महत्व है, शिक्षा का हमारे आर्थिक जीवन में क्या महत्व है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम लोग लिखेंगे दैनिक जीवन में शिक्षा का महत्व। तो इस तरीके से पॉइंट नंबर एक के अंदर पहला हेडिंग हो जाएगा आपका दैनिक जीवन में, यानी कि जो शिक्षा है उसका दैनिक जीवन में क्या महत्व है, इसके कहने का यही मतलब है। फिर उसके बाद यहाँ पे पॉइंट नंबर दो देंगे और उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे सामाजिक जीवन में शिक्षा का महत्व, यानी कि सामाजिक जीवन में शिक्षा का क्या महत्व है उसके बारे में हम लोग पॉइंट नंबर दो के अंदर लिखेंगे। अब यहाँ पे पॉइंट नंबर तीन देंगे और इसके अंदर लिखेंगे आर्थिक जीवन में शिक्षा का क्या महत्व है, आर्थिक जीवन में, आर्थिक जीवन में शिक्षा का क्या महत्व है। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोगों ने हेडिंग नंबर दो के अंदर तीन पॉइंट इसके अंदर लिख लिए, दैनिक जीवन में, सामाजिक जीवन में और आर्थिक जीवन में, क्योंकि शिक्षा का क्या महत्व है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे एक्सप्लेन करके लिखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग तीसरा पॉइंट देंगे और यहाँ पे तीसरा हेडिंग हम लोग लिखेंगे शिक्षा का विशेषता, यानी कि शिक्षा की क्या विशेषता है उसके बारे में हम लोग लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा हो जाएगा शिक्षा की, शिक्षा की विशेषताएं या शिक्षा की विशेषता। इस तरीके से दोस्तों हमारा तीसरा हेडिंग हो जाएगा शिक्षा की विशेषता, क्योंकि अगर हम शिक्षा की परिभाषा लिख रहे हैं, शिक्षा का महत्व लिख रहे हैं, तो शिक्षा की विशेषता भी लिखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग चौथा हेडिंग देंगे और चौथा हेडिंग हमारा क्या हो जाएगा, तो चौथा हेडिंग दोस्तों हम लोग लिखेंगे शिक्षा की उपयोगिता, यानी कि शिक्षा की क्या उपयोगिता है, शिक्षा का कैसे उपयोग करते हैं उसके बारे में लिखेंगे शिक्षा की उपयोगिता, यानी शिक्षा की क्या उपयोगिता है उसके बारे में हम लोग लिखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे पांचवा पॉइंट देंगे और पांचवा हेडिंग लिखेंगे। तो पांचवा हेडिंग हमारा क्या हो जाएगा, पांचवा हेडिंग दोस्तों हम लोग लिखेंगे शिक्षा में कमी, यानी कि हमारी जो शिक्षा व्यवस्था है उसके अंदर क्या कमी है उसके बारे में लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे शिक्षा में कमी, यानी शिक्षा में क्या कमी है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे पांचवें हेडिंग के अंदर लिखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग छठा हेडिंग देंगे और छठा हेडिंग क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे हम लोग शिक्षा में कमी लिखे हैं तो अब लिखेंगे शिक्षा में सुधार, यानी कि शिक्षा में क्या सुधार जरूरी है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे छठे हेडिंग के अंदर लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने छः हेडिंग लिख लिया, हमने शिक्षा का परिभाषा लिख लिया, शिक्षा का महत्व हो गया, उसके बाद शिक्षा की विशेषता हो गया, शिक्षा की उपयोगिता हो गया, शिक्षा में कमी और शिक्षा में सुधार हो गया। अब दोस्तों यहाँ में शिक्षा में सुधार, शिक्षा में सुधार हो गया यहाँ पे। अब दोस्तों यहाँ पे अगर हमें कोई हेडिंग याद आ रहा है, यानी कि छः हेडिंग लिखने के बाद अगर आपको कोई हेडिंग याद आ रहा है शिक्षा के ऊपर तो लिखिए, और अगर आपको कोई हेडिंग नहीं या-, याद आ रहा है, यहाँ पे दोस्तों आप सातवां पॉइंट दीजिए और सातवां हेडिंग लिख दीजिए यहाँ पे आप निष्कर्ष। इस प्रश्न का क्या निष्कर्ष निकलता है उसके बारे में आप सातवें हेडिंग के अंदर बता दीजिए, आपका जो क्वेश्चन है कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपको क्या करना है, जिस भी प्रश्न का उत्तर आपको याद ना हो या फिर आपको प्रश्न समझ में ना आता हो तो आपको क्या करना है, प्रश्नों का खंडन करना है और जिस प्रश्न के बारे में आप जानते हैं उसी प्रश्न को लेकर के विस्तारित करना है, उसी का पूरा हेडिंग लिख देना है एक्सप्लेन करते हुए, ताकि एग्जामिनर को लगे कि आपको जो है इस प्रश्न का उत्तर पता है और अगर 10 नंबर का क्वेश्चन है तो उसमें से आपको अच्छा खासा नंबर दे दे। तो इस तरीके से आपको लिखना है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।